आपकारी मंत्री जगदिस देवडा ने पत्रकारों को बताई कि नए संकल्प, नई उमंग और नए उत्साह के साथ आत्मनिर्भर मध्य परदेश का निर्मान करना है। कोरुना की तिस्री लहर आ गई है, उसका मुकाबला जन सहयोग से करना है। आउशक व्यवस्थाएं बना ली गई है, लेकिन सजक और सतर कर रहना है। भोपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट। ये संभावना बिलकुल समाब तो हो जाए, कोरोना पूरी तरह से समाब तो हो जाए, कोई परिशानी प्रदेश की जनता को देश में नहीं हो ये वगवान से हमारी प्रार्थना है। कोई छिपने वाली बात नहीं है, जब भी वो तैयार हो जाएगी नीती, उसको लागू करेंगे, तो आप लोगों के सामने वो सब आएगा, लेकिन अभी उस पर पूरा विचार उमर से चल रहा है, और जो नहीं आपकारी नीती बनेगी, तो कहीं ने कहीं मुझे लगता है कि ठीक व्योस्ता हम करेंगे, और चूंकि वो तो एक अप्रेल से प्रारंब होगी, इसलिए अभी समय है, अभी उस पर पूरी तरह से अंतिम महर लगी नहीं है, जब लगेगी आपके सामने हम बताएंगे। प्रारंब होने वाला था एक तारिक से, तो कल 31 थी, इसलिए उन्होंने अर्जेंट उन्होंने बैठक बलाई थी, चूंकि सब लोग वहाँ पर उपस्तित थे और उस बैठक में उन्होंने सभी ने, सभी राज्यों ने इस बात पर सामती व्यक्त की, कि जो 12%, 5% से बढ़ा करके 12% किया है, उसको अभी डेफर किया जाए, और अभी उसी इस्तिती में रखा जाए, जो 5% पहले जीस टी लगता था, तो कल एक महत्मून निर्णे भारत सरकार की वित्तमंत्री जी ने, सभी की सहमती, सभी राज्यों की सहमती से लिया, किस तरीके से आप आगे, आपका विज़न देने वाला है, क्या करेंगे, धन संग्रह के राजस्व प्राप्त करने वाले जितने भी विवाग है, उनकी के बार चर्चाय हुई है, बैठके हुई है, के नवाचार योजनाय उसमें आई है, कैसे रेवेन्यू जर्नेट की जा कि जा सके, उस पर पूरी तरह से मन्थन किया जा रहा, और मैं आपको ये आसरत कर रहा हूँ, कि रेवेन्यू बढ़ रही है, जो पीछले कोरोना के संकट के कारण जो कमी आई थी, अब धीरे-धीरे GST में हो, पंजियन में हो, आपकारी में हो, या फारेस्ट में हो, माइन के लिए, ठीक समय होगा, और ये नया वर्ष हम सब के लिए ठीक हो, मंगल हो, शुब हो, आप सब को भी बहुत-बहुत बधाई शुक्राइब हो, गया हुआ था, वहाँ पर वित्त विभाग की बैठक भी थी, भारत सरकार की वित्त मंत्री निर्मला सिता रमन जी ने जिम्मेदारी है, कई उप मुख्य मंत्री को रेती है, कई मुख्य मंत्री के पास रेती है, तो वो सारे ही प्रदेशों से वहाँ पर मंत्री थे, मैंने मंत्री प्रदेश सरकार की और से, मानि मुख्य मंत्री जी की और से, भारत सरकार की वित्त मंत्री को धन्यवाद दिया कि उन्होंने बहुत अच्छा प्रयास जो आम बजट आने वाला है केंदर का मुख्य बजट बजट पूर्वा उन्होंने बैठक आमंतरित की सभी राज्यों से सुझाओं आमंतरित किये यह एक अच्छी परंपरा उन्होंने शुरुकी है निश्चे तुरुप से बजट कैस इसा होना चाहिए देश का बजट कैसा हो उसमें आपके प्रदेश के लिए क्या आवशक्ता है क्या नहीं है यह सारी बातें उन्होंने सबसे सुजाव लिये हैं यह वास्ता में बहुती सरानी काम उन्होंने किया है अगरे किया है सभी प्रदेशों ने अपनी अपनी बात रखी वहाँ पर कि अभी एकदम से कंपन्शेशन वगरा जो जीएस्टी की जो एक व्यवस्ता थी तो एकदम से बंद करने के बजाए उसको धीरे धीरे अगर वो करेंगे तो प्रदेश में इस्टीती थोड़ी सी ठीक रहेगी क्योंकि एकदम से बंद करना क्यूंकि अभी कोरोना के संकट महा संकट से सारे राज्य गुजरे हैं तो उसके कारण थोड़ी दिक्कत हो रही है इसलिए सब ने आगरह किया है और मतिपदेश सरकार की ओर से हमने जो आपदा से संबंदी जो मानिमुक्य मंतिरी जी की तरफ से पत्र गया था और जो राशी हमने मांगी है तो उसके बारे में भी हमने सुझाओ दिया है और भी मतिपदेश सरकार की ओर से जो हमको रिलेक्शेशन मिलना चाहिए रिण लेने में जो विशेस सुविधा उन्होंने दी थी वो शायद मुझे लगता है कि थोड़ी अब कम क करेंगे लेकिन हमने अगर किया कि अभी उसको रखा जाए तो कुल मिला करके जो बैठक हुई है बहुत ही सारगर्भीत बैठक हुई है जो क्यांती बज़टा नहीं है न केदर सरकार ने डाला न मतिपदेश की सरकार ने डाला आपने देखा होगा कि सारे काम जनता के हित् है अभी भी जब दूती अनूपुरक आया है विधान सभा में तो हमने पूंजी गत मद में जादा रखा है राज्य समत के बज़ा है पूंजी गत मद में जादा रखा है हमने और राज्य के विकास के लिए जो बहतर हो सकता है वो सब काम हमने किये हैं थैंक्यों सारी प्रमूब बातों पर उनका ध्यान आकर शिद्धि किया है। भारती जनता पार्टी अपने संगठन कारे के विस्तार और काम के सुधरी करका जो हमारा अभियान है। हम बड़े पेमाने पर इस अभियान को करने का हमने जो मैंने कहा कार विस्तार और कारे के सुधरी करण का अभियान हमें लिया है। जिसमें दो बड़े हमारे टार्गेट हैं कि ब्रत्यक बूत को सक्षम बनाने के लिए। भारती जनता पार्टी ने जो विस्तारक योजना की है। जो ठाकरे जी ने अपने जीवन का एक एक पल भारती जनता पार्टी के संगठन को मत्यप्रदेश के अंदर और पूरे देश के अंदर एक पधती को विक्षित करने के लिए और एक आईडियल और्गेशन बनाने में जो अपना जीवन लगाया। एसे हज़ारों हज़ार कारेकरताओं ने भी भारती जनता पार्टी को ख़ड़ा किया है। तो इस वर्स उनके जर्मस्थापदी वर्ष पर हम लोगों ने तेक किया है कि हम जादा से जादा समय लगाकर अपने संगठन का जहां हम कमजूर हैं। सासक्त बने और जहां सक्षमेवा और हम आज के तकनीकी के युग में कैसे और अच्छे बने चार नए पेरामीटर्स में भारती जन्ता पार्टी हर बूत पर हर मंडल में हर ग्राम नगर के इंदर में सक्षम बने यह हमारा इसवार का प्रयास है इसलिए विस्तारक योजना म हर कारिकरता चाए वो प्रदेश अध्यक्ष है या किसी भी इस्तान पर है सभी कारिकरता समय देख करके भारती जन्ता पार्टी के काम के विस्तार में चुटेंगे प्रत्यक बूत को सक्षम बनाएंगे अपने मंडल को स्वाबलंभी मंडल बना कर सक्रिय ग्राम नगर के खड़ा हो ये पहला हमारा प्रयास होगा और समर्पन निजी के माध्यम से अपने संगटन को आर्थिद्रस्टी से मजबूत करना ये भी हमारा इसवार का लक्ष है और कई इस प्रकार के पेरामींटर से इसमें हमारे यूथ कनेक्ट नौजबानों को भारती जन्ता के साथ कैसे जुड़ें इस पर भी हमारा मोर्चों के माध्यम से और अन्यन प्रकल्प से लेकर के भारती जन्ता पार्टी के संगटन तंत्र में हम इस प्रकार का प्रयास इस वर्ष करेंगे और इस पर लगातार हमारा काम चल रहा है मैं अपने एक बार सबको बहुत- प्रदेश वासियों के साथ साथ भारती जन्ता पार्टी के सभी कारकरताओं से भी विशेश अपील करना चाहता हूं कि जिस प्रकार से कौरुना का संकट तीसरी लहर की जिस प्रकार की आहट हो रही है उसमें हमारी सरकार माननी मुख्यमंत्री जी लगातार पूरे अपने प्रशासिनिक तंत्र के साथ गंबिरता से काम पहले भी चल रहा था बीशे में हमारी अच्छी तैयारी हुई है हम अलर्ट हैं लेकिन हमको सजग रहने की और जरूरत है मास्क लगाना सेनेडाइजर से लेकर के सोसल डिस्टेंसिंग जो सरकार ने नौमस्ते किये हैं और साथ में ही मुझे ऐसा लगता है कि बैक्सिनेशन में जो लोग बचे हैं उनको बैक्सिनेशन कराना दोन डोज लग जाएं जो बचने का सबसे बड़ा माध्यम है लेकिन यह संकट तला नहीं है आगामी समय में कोरुना के संकट में फिर हम को और सजग रहने की और साबदानी रखने की जिरूरत मैं सबसे एक बार पढ़े अपील करता हूँ है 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 हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें